अगर जीवन में कभी पेट का रोगी नहीं बनना है तो सुबह उठते ही सबसे पहले ये काम अवश्य करना है। देखिए, आप लोगों में से कई ऐसे लोग हैं जो कि सुबह के समय का फ़ायदा ही नहीं उठा पाते हैं और उनका कोई जीने का शेड्यूल नहीं है, ना रात में सोने का शेड्यूल है, ना रात में खाने का शेड्यूल है और ना ही सुबह उठने का शेड्यूल है। तो आप थोड़ा सा स्ट्रिक्ट रहें, सावधान रहें अपनी सेहत को लेके, क्योंकि शरीर है तो सब कुछ है, कमाई धमाई सब शरीर के बाद में है। शरीर सही नहीं है तो आपका सब कुछ बेकार है। तो सबसे पहले अगर आप पेट का रोगी नहीं बनना चाहते हैं, कब्ज जैसी बीमारी हो या आपको पेट से जुड़ी कोई भी समस्या हो, तो आपको ये निश्चित काम करना है। पिछली वीडियोस में मैंने आपको रात के समय की बातें बताई थी कि रात के समय आपको क्या-क्या गलती नहीं करनी और क्या करना चाहिए, वो सारी चीज़ें मैंने आपको बताई है। वो वीडियो नहीं देखी तो सीधे पेज पर जाइए और उस वीडियो को अवश्य देखिए। अब आपको मैं एक टिप्स बता रहा हूँ कि सुबह उठते ही आपको करना क्या है कि सुबह उठते ही सबसे पहले पानी पीने की आदत डालें। पानी या तो रात को तांबे के बर्तन में रख के उस पानी को सुबह पिएं, या फिर आपको मैं एक बेस्ट तरीका बताता हूँ कि रात के समय जैसे आपको पेट की अधिकतर समस्याएँ रहती हैं तो एक गिलास पानी में एक चम्मच मेथी दाना, ये कसूरी मेथी नहीं बता रहा हूँ, मेथी दाना आता है जो कि सब्जियों में डाला जाता है, ये आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये वाला दाना एक चम्मच रात को भिगो के रख देना और सुबह तक इसको ढक के रख देना, और सुबह जब खाली पेट आप सो के उठते हैं तो इस मेथी दाने के पानी को भी पीना और मेथी दानों को चबा के खा जाना। ये थोड़ा कड़वा लगेगा, लेकिन जो चीज़ जीभ के लिए कड़वी होती है वो शरीर के लिए फ़ायदेमंद होती है, ध्यान रखिए। तो ये काम अवश्य करें। इधर पानी का भी आपका जो शौक है वो पूरा हो जाएगा। कई लोगों को सुबह उठते ही पानी चाहिए तो पानी ये वाला पीजिए, जिससे कि आपका डाइजेशन सुधरे, आपके मांसपेशियों को ताकत मिले, क्योंकि मेथी में बहुत शक्ति होती है। आयुर्वेद में मेथी के बहुत तरह के गुण बताए गए हैं। तो सबसे पहला ऑप्शन आप लोगों के लिए ये है। या फिर एक काम कीजिए कि सुबह के समय आप पानी नहीं पीते हैं तो सादा गर्म पानी भी आप पी सकते हैं। नॉर्मली गर्म पानी पिएं, उसके बाद फ्रेश वगैरह होने के लिए जाएं, वॉक वगैरह होने के लिए जाएं, हल्की फुल्की एक्सरसाइज करें। उसके बाद आपको तब तक कुछ नहीं खाना है जब तक आप ये सारे काम कर रहे होते हैं। फिर उसके बाद आपको खाली पेट खजूर, रात को दो खजूर भिगो के रख देना है और उनको सुबह खाली पेट खाना है। इस आदत को डालने से आपको ये बेनिफिट मिलेगा कि इन फ्यूचर आपको कभी पेट के रोग देखने को नहीं मिलेंगे, क्योंकि खजूर से हमारा डाइजेशन सिस्टम सुधरता है। तो आप लोगों के लिए दो खजूर पर्याप्त हैं। दो खजूर रात को भिगो के रख देना और इनको डेली खाना, ये हमेशा के लिए आदत बना लेना। हमेशा के लिए कभी भी आपको खजूर से कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। और तीसरा बेस्ट ऑप्शन आप लोगों के लिए है कि आपको दो चम्मच आंवले का पाउडर आता है सुबह खाली पेट, इस चीज़ को भी अपने इस शेड्यूल में जोड़ सकते हैं।
कौन सा चुनना है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन जो ऑप्शन है बेटर ऑप्शन है वो मैं आपके लिए बता रहा हूँ कि तीसरा ऑप्शन ये है कि दो चम्मच गर्म पानी हो या सादा पानी हो, उसमें दो चम्मच डाल के और घोल के सुबह खाली पेट आंवले पाउडर को पी जाएं। आंवले में बहुत ताकत होती है दोस्तों। अगर कच्चा आंवला मिल जाए तो दो कच्चे आंवला का सेवन रोजाना कर सकते हैं, इससे आपको बहुत बेनिफिट देखने को मिलेगा। आपको कब्ज, पुरानी से पुरानी अगर आपको कब्ज की बीमारी है, पेट अच्छे से साफ नहीं होता है, कई साल हो गए हैं और पेट में जब ये रोग पैदा होते हैं तो आपके शरीर में और भी कई रोग पैदा हो जाते हैं, क्योंकि पेट से ही कई सारी बीमारियां निकलती हैं। तो इसलिए आपको ध्यान देना है मेरी बातों पर कि तीसरा ऑप्शन आपको ये चुनना है कि आप आंवला पाउडर भी खा सकते हैं। और एक ऑप्शन सबसे बेस्ट ऑप्शन आपके लिए मैं बता रहा हूँ, अगर आपको हमेशा तरोताज़ा रहना है, शक्तिशाली बनना है, पुरुषों के लिए खास करके उनको बलशाली बनना है, महिलाओं को पीरियड संबंधी प्रॉब्लम ना हो, महिलाओं को ब्लीडिंग ज़्यादा ना हो, ताकत रहे महिलाओं में, एनर्जी रहे और कब्ज जैसी बीमारी ना हो, पेट से जुड़ी बीमारी ना हो, तो एक मुट्ठी किशमिश रात को पानी में भिगो के रख दीजिए और उसको सुबह खाइए खाली पेट। देखना आपको कितना मज़ा आएगा। आप दो से तीन महीने इस नियम को कर लेंगे तो आप ये कहेंगे सर जो काम बड़ी से बड़ी दवा नहीं कर पाई वो काम इस चीज़ ने कर दिया। और ये आपके लिए बेटर ऑप्शन रहेगा। बाकी का एक नुस्खा रात के लिए मैं बता रहा हूँ, जो ज़्यादा अपनी कब्ज से परेशान है, जिनको कई महीने हो गए हैं और जिनको ऐसा लगता है कि मेरे पेट में कितना कचरा भरा पड़ा है, मेरी आंतों में कितनी गंदगी जमा हुई पड़ी है, निकालने के लिए एक गिलास गर्म दूध में एक चम्मच शुद्ध गाय का देसी घी डाल दीजिए और उसको अच्छे से घोलिए। ये काम सोते समय करना है और उसको पी जाइए और थोड़ा सा टहलने के बाद और सो जाइए लेफ्ट वाली करवट से। देखना आपको इन फ्यूचर कभी भी कब्ज की प्रॉब्लम नहीं होगी। इनमें से कोई भी ऑप्शन चुन लेना और अपनी दैनिक दिनचर्या में इनको जोड़ लेना, हमेशा खुश रहोगे, हमेशा स्वस्थ रहोगे। आपका एक ही काम है कि आप वीडियो को लाइक कर दिया करें दोस्तों, और मैं आपके लिए कुछ अलग से डिमांड नहीं करता हूँ, सिर्फ आपसे एक लाइक मांगता हूँ, एक शेयर मांगता हूँ, और आप सपोर्ट के लिए मुझे स्टार भी दे सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। धन्यवाद।